हेलो दोस्तों, आज हम देखेंगे कक्षा आठवीं विषय विज्ञान लर्निंग आउटकम्स पर आधारित लर्निंग गैप सामग्री। इसमें हम लर्निंग आउटकम एस सात सौ सात हल करना था। यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। अब हम इसको देखते हैं लर्निंग आउटकम्स एस सात सौ सात। रासायनिक अभिक्रियाओं जैसे प्रकाश संश्लेषण, श्वसन आदि के शब्द समीकरण लिखते हैं। अब हमें देखना है प्रकाश संश्लेषण एवं श्वसन अवधारणा का हम संक्षिप्त परिचय देखते हैं। चलिए तो हम शुरू करते हैं। अब देखते हैं जो प्रकाश संश्लेषण क्या है, प्रकाश संश्लेषण क्या कहलाती है। देखिए, हरे पादप प्रकाश संश्लेषण प्रक्रम द्वारा अपना खाद्य एवं खाद्य स्वयं संश्लेषित करती हैं। हरे पादप हैं जो प्रकाश संश्लेषण के द्वारा अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। प्रकाश संश्लेषण के दौरान पत्ती की क्लोरोफिल युक्त कोशिकाएँ सूर्य के सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में कार्बोहाइड्रेट एवं जल से कार्बोहाइड कार्बोहाइड्रेट का संश्लेषण करती हैं। क्या है जो सूर्य के प्रकाश में, सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड है, जल से कार्बोहाइड्रेट का संश्लेषण करती है। हम इसको निम्न समीकरण से समझते हैं। जैसे ये देखिए कार्बन डाइऑक्साइड, इसको सी ओ टू इसका सूत्र होता है, जल एच टू ओ, सूर्य का प्रकाश, क्लोरोफिल है जो पत्तियों में उपस्थित होता है। अब इससे क्या बनता है, कार्बोहाइड्रेट और ऑक्सीजन गैस जो है जो सह उत्पाद के रूप में निकलती है। अब हम देखते हैं इस स्पेक्ट्रम में ऑक्सीजन गैस क्या होती है, निर्मुक्त होती है या निकलती है। कार्बोहाइड्रेट अंततः पत्तियों में मड स्टार्च की उपस्थिति प्रकाश संश्लेषण प्रक्रम का संपन्न होना दर्शाता है। स्टार्च भी एक प्रकार का क्या है, कार्बोहाइड्रेट है। स्टार्च क्या है, एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट है। अब हम देखते हैं श्वसन। श्वसन क्या है, तो श्वसन देखिए, श्वसन है जो सभी जीवों के जीवित रहने के लिए अनिवार्य है। यह जीव द्वारा लिए गए भोजन से ऊर्जा निर्मुक्त करता है। सभी जीवों की कोशिकाओं में कोशिकीय श्वसन होता है। कोशिका के अंदर भोजन ग्लूकोज ऑक्सीजन का उपयोग करके कार्बन डाइऑक्साइड और जल में विखंडित हो जाता है। जब ग्लूकोज का विखंडन ऑक्सीजन के उपयोग द्वारा होता है तो यह वायवीय श्वसन कहलाता है। ऑक्सीजन का उपयोग के द्वारा होता है तो यह कौन सा, कौन सा श्वसन कहलाता है, वायवीय श्वसन। ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में भी भोजन का विखंडन हो सकता है तो यह प्रक्रम अवायवीय श्वसन कहलाता है। भोजन के विखंडन से ऊर्जा क्या होती है, निर्मुक्त होती है। अब हम इसको समीकरण के द्वारा समझते हैं। जैसे ग्लूकोज ऑक्सीजन की उपस्थिति में क्या बनेगा, कार्बन डाइऑक्साइड और जल और ऊर्जा निकलेगी। अब देखते हैं, देखिए वो ईस्ट क्या है, ईस्ट जैसे अनेक जीव वायु की उपस्थिति में जीवित रह सकती हैं। ऐसे जीव अवायवीय श्वसन द्वारा ऊर्जा प्राप्त करती हैं, इन्हें अवायवीय जीव कहती हैं। ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में ग्लूकोज, एल्कोहल और कार्बन डाइऑक्साइड में विखंडित हो जाता है। अवायवीय श्वसन का समीकरण है जैसे ग्लूकोज ऑक्सीजन की अनुपस्थिति, अवायवीय किसमें होती है? ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होती है। इसमें एल्कोहल, कार्बन डाइऑक्साइड प्लस ऊर्जा बनती है। अब हम इसकी देखिए आगे पढ़ेंगे। अत्यधिक व्यायाम करते समय हमारी पेशी कोशिकाओं में ऑक्सीजन की आपूर्ति अपर्याप्त होती है, तब भोजन का विखंडन है जो अवायवीय श्वसन द्वारा होता है। ग्लूकोज ऑक्सीजन की अनुपस्थिति, यहाँ क्या बनेगा? लैक्टिक अम्ल और ऊर्जा। जब पेशी जब पेशियाँ अवायवीय श्वसन के रूप में श्वसन करती हैं तो इस प्रक्रम में ग्लूकोज के आंशिक विखंडन से लैक्टिक अम्ल और कार्बन डाइऑक्साइड बनती है। लैक्टिक अम्ल और कार्बन डाइऑक्साइड बनती है। अब हम अभ्यास वर्कशीट एक को हल करेंगे। अभ्यास वर्कशीट का जो पहला प्रश्न है, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया को समझाइए। प्रकाश संश्लेषण की जो प्रक्रिया है उसको हमें समझाना है। हरे पादप प्रकाश संश्लेषण प्रक्रम द्वारा अपना खाद्य स्वयं संश्लेषित करती हैं। प्रकाश संश्लेषण के दौरान यहाँ से हमें आगे लिखना है। देखिए प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया को हमें समझाना है तो इसमें हम ये सब लिखेंगे। देखिए प्रकाश संश्लेषण, हरे पादप प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रम के द्वारा खाद्य स्वयं संश्लेषित करते हैं। प्रकाश संश्लेषण के दौरान पत्ती में क्लोरोफिल युक्त कोशिकाएँ सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड, जल, कार्बोहाइड्रेट का संश्लेषण करती हैं। यह जो समीकरण है, ये प्रकाश संश्लेषण की सभी क्रिया हो गई। अब हम अगला क्वेश्चन हल करते हैं। अगला क्वेश्चन है जो दूसरा, इसमें देखिए प्रकाश संश्लेषण प्रक्रम में कौन सी गैस निर्मुक्त होती है? प्रकाश संश्लेषण से कौन सी गैस निकलती है? देखिए तो प्रकाश संश्लेषण प्रक्रम में ऑक्सीजन गैस क्या होती है? निर्मुक्त होती है। अब तो जो अगला क्वेश्चन है तीसरा, क्या है तीसरा क्वेश्चन? प्रकाश संश्लेषण प्रक्रम को शब्द समीकरण के माध्यम से बताइए। शब्द समीकरण हमें यहाँ लिखना है। तो देखिए जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में क्या होता है? कार्बन डाइऑक्साइड और जल क्रिया करके सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में क्लोरोफिल साथ क्रिया करके जो कार्बोहाइड्रेट भोज्य पदार्थ बनाती हैं और जो ऑक्सीजन गैस है वह सह उत्पाद के रूप में निकलती है ऑक्सीजन गैस। अब देखते हैं जो चौथा क्वेश्चन है, पत्तियों में ऐसी क्या विशेषता होती है कि वे खाद्य पदार्थों का संश्लेषण कर सकती हैं परंतु पादप के दूसरे भाग में नहीं? क्या विशेषता होती है? तो हम लिखेंगे इसमें प्रकाश संश्लेषण के दौरान पत्ती की क्लोरोफिल युक्त कोशिकाएं सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में CO2 एवं जल से कार्बोहाइड्रेट का संश्लेषण करती हैं।
यह पत्तियों की विशेषता होती है। अब हम देखेंगे जो अभ्यास वर्कशीट दो है, इसके प्रश्नों को हल करेंगे। वायवीय श्वसन को समझाइए। वायवीय श्वसन क्या होता है? वायवीय श्वसन जो ऑक्सीजन की उपस्थिति में होने वाले श्वसन को क्या कहते हैं? वायवीय श्वसन कहते हैं। ऑक्सीजन की उपस्थिति में होने वाले श्वसन को वायवीय श्वसन कहते हैं। वायवीय श्वसन एवं अवायवीय श्वसन में हमें अंतर लिखना है। वायवीय श्वसन एवं अवायवीय श्वसन में अंतर। तो देखिए, वायवीय श्वसन होता है जो वायु की उपस्थिति में होता है, जबकि अवायवीय श्वसन है जो वायु की अनुपस्थिति में होता है। किसकी? वायु की अनुपस्थिति में होता है। प्रश्न तीसरा देखेंगे इसके बाद, व्यायाम करते समय हमारे शरीर की पेशियों में होने वाले अवायवीय श्वसन को शब्द समीकरण से समझाना, माध्यम से समझाइए। देखिए तो ग्लूकोज अवायवीय है तो वायु की अनुपस्थिति में होगा, लैक्टिक अम्ल प्लस ऊर्जा बनेगी। अब देखिए प्रश्न है जो चौथा, प्रश्न क्रमांक चौथा, प्रकाश संश्लेषण एवं श्वसन की प्रक्रिया में अंतर को शब्द समीकरण के माध्यम से समझाना है। क्या होता है जो प्रकाश संश्लेषण की अंतर लिखना है इसमें, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया केवल प्रकाश में होती है, जबकि श्वसन की क्रिया दिन रात होती है। श्वसन क्रिया कैसी होती है? दिन रात होती है। प्रोजेक्ट कार्य है, हमें क्या करना है, अपने सहपाठियों अथवा मित्रों की विभिन्न परिस्थितियों में श्वसन की दर में क्या परिवर्तन होता है उसमें हमें नाप कर लिखना है। अपने जो दोस्त हैं उनकी नाम लिखना है, कौन जैसे आपके जो भी दोस्त हों, यहाँ हमने लिखा संजय, छोटू, अभिषेक, सचिन, राधा, कोमल और कमलेश। इनमें हमने सामान्य अवस्था में क्या देखा था, श्वसन को नापा था और 10 मिनट तेज चलने के बाद श्वसन को नापा था, 100 मीटर दौड़ने के बाद श्वसन को देखा, विराम अवस्था में इनकी श्वसन को देखा। आप ये प्रोजेक्ट आपको खुद करना है, अपने दोस्तों के यहाँ नाम लिखना है और श्वसन को चेक करना है। अब देखते हैं स्व आकलन प्रश्न, इनको हम हल करेंगे। स्व आकलन प्रश्न है जो, इनको देखिए। पहला प्रश्न है रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है, रिक्त स्थान भरना है। देखिए ग्लूकोज ऑक्सीजन की उपस्थिति में, मतलब यह वायवीय श्वसन होगा, क्या बनेगा? कार्बन डाइऑक्साइड, ऊर्जा निकलेगी और जल का निर्माण होगा। दूसरा है जो ग्लूकोज, ग्लूकोज है ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में अवायवीय श्वसन, एल्कोहल, कार्बन डाइऑक्साइड और ऊर्जा। अब देखते हैं उपरोक्त समीकरण है जो कैसा है, अवायवीय श्वसन। हम पहले बोल चुके थे वायु की अनुपस्थिति मतलब अवायवीय श्वसन। तीसरा है प्रकाश संश्लेषण में पादप वायुमंडल से कौन सी गैस लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग करते हैं, लेते हैं और ऑक्सीजन गैस का उत्पादन करते हैं। मतलब प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में जो पादप होती हैं वो C O two carbon dioxide gas श्वसन में लेते हैं और ऑक्सीजन गैस को छोड़ते हैं। अब देखते हैं जो अगला क्वेश्चन है, अगला कथन है। प्रश्न, प्रकाश संश्लेषण के प्रक्रम में जिस वर्णक द्वारा सौर ऊर्जा संग्रहित की जाती है उसे क्या कहते हैं? क्लोरोफिल कहते हैं। स्टार्च क्या है? स्टार्च एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट है। स्टार्च है जो एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट है। प्रश्न दूसरा है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के लिए, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के लिए महत्वपूर्ण कारक कौन कौन से हैं? तो इसमें होगा सूर्य का प्रकाश, जल और क्लोरोफिल है जो महत्वपूर्ण कारक है प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के लिए। मानव श्वसन में कौन सी गैस ग्रहण की जाती है? हम मानव मानव द्वारा श्वसन में कौन सी गैस ली जाती है? ऑक्सीजन गैस लेते हैं मनुष्य जो ऑक्सीजन गैस लेते हैं। प्रश्न जो चौथा, प्रश्न चौथा है, इसमें देखिए मानव शरीर के अवायवीय श्वसन की क्रिया कब होती है? मानव शरीर में अवायवीय श्वसन की क्रिया कब होगी बताना है। इसमें हम लिखेंगे वायु की अनुपस्थिति में अवायवीय श्वसन की क्रिया होती है। व्यायाम करते समय अवायवीय श्वसन की क्रिया होती है। व्यायाम करते समय अवायवीय श्वसन की क्रिया होती है। यहाँ हमने विज्ञान का जो लर्निंग आउटकम्स है उसको हमने पूरा किया। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इसके आगे की वीडियो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे।